हेलो दोस्तों, मैं रजत शुक्ला स्वागत करता हूं आपका एक और वीडियो में। देश की शान और इंडियन रेलवेज की जान Vande Bharat Express Train एक बार फिर नए रूट पर चलने के लिए तैयार है। जी हां दोस्तों, हम बात कर रहे हैं देश की सत्ताईसवीं Vande Bharat Express Train की, जो कि राजस्थान को मिली है। राजस्थान को मिलने वाली ये तीसरी Vande Bharat Express Train है। ये high speed superfast Vande Bharat express train Rajasthan के दो खूबसूरत शहरों के बीच चलेगी। आइए दोस्तों, मैं आपको बताता हूं कि वह दो शहर कौन से हैं जिनके बीच राजस्थान की तीसरी Vande Bharat Express Train चलने वाली है। यह ट्रेन झीलों की नगरी कहे जाने वाली लेक सिटी उदयपुर को पिंक सिटी जयपुर से जोड़ेगी। दोस्तों, यहाँ मैं आपको बता दूं कि यह ट्रेन लेक सिटी उदयपुर पहले ही पहुंच चुकी है। इसे चेन्नई से यहाँ लाया गया है। झीलों की नगरी में जैसे ही लोगों को Vande Bharat Express Train पहुंचने की सूचना मिली तो वह उत्साहित हो गए। अभी इस ट्रेन के चलने की तारीख और शेड्यूल सामने नहीं आए हैं। तेरह अगस्त को उदयपुर से जयपुर और जयपुर से उदयपुर के लिए इस ट्रेन का ट्रायल रन किया गया। रेलवे की ओर से इस ट्रायल रन को रूट और समय सारणी भी जारी कर दी गई थी। दोस्तों, ये तो पहले से ही तय माना जा रहा था कि राजस्थान को जब भी तीसरी Vande Bharat Express Train मिलेगी तो वह उदयपुर के लिए ही होगी। हुआ भी वैसे ही। आधिकारिक रूप से यह ट्रेन कौन से रूट से चलेगी इसकी पुष्टि रेलवे की ओर से समय सारणी जारी करने के बाद ही हो पाएगी। लेकिन तेरह अगस्त को हुए ट्रायल रन के दौरान यह ट्रेन उदयपुर से जयपुर वाया भीलवाड़ा और अजमेर होते हुए गई। शुक्रवार को उदयपुर पहुंची Vande Bharat Express Train पहले तो राणा प्रताप रेलवे स्टेशन पर खड़ी की गई थी, लेकिन बाद में उसे उदयपुर सिटी रेलवे स्टेशन पर लाया गया। यहां उसे प्लेटफॉर्म नंबर पाँच पर खड़ा किया गया था। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं राजस्थान की तीसरी Vande Bharat Express Train के रूट की। रेलवे की तरफ से Jaipur Udaipur Vande Bharat express train को लेकर अभी तक कोई आधिकारिक बयान तो नहीं आया है, लेकिन यह ट्रेन जयपुर से निकलकर किशनगढ़, अजमेर, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़, चंदेरिया, मावली के रास्ते उदयपुर जा सकती है। रेलवे की तरफ से बहुत जल्द इसे लेकर ऑफिशियल बयान भी आ सकता है। Jaipur Udaipur Vande Bharat express train ICF Chennai से निकलकर राजस्थान पहुंच चुकी है और रविवार को जयपुर से उदयपुर के बीच इसका ट्रायल रन भी किया गया। पीएम नरेंद्र मोदी इस महीने के अंत तक राजस्थान को तीसरी Vande Bharat Express Train की सौगात दे सकते हैं। दोस्तों, राजस्थान के इन दो खूबसूरत शहरों के बीच Vande Bharat Express Train चलने से यहाँ पर्यटन को भी बढ़ावा मिलेगा। उत्तर पश्चिमी रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी कैप्टन शशि किरण के मुताबिक Vande Bharat Express Train के कोच से लेकर टॉयलेट तक अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस हैं। Vande Bharat express world class train है। ट्रेन के डोर ऑटोमेटिक हैं। ट्रेन में सफ़र करने के दौरान फ्लाइट जैसी सुविधाएं यात्रियों को दी जा रही हैं। ट्रेन में यात्रियों को फ्लाइट के सफ़र जैसा एहसास होता है। यात्री ट्रेन में ही अपना मोबाइल फ़ोन भी चार्ज कर सकते हैं। शुक्रवार को Vande Bharat Express train उदयपुर पहुंच चुकी है। तेरह अगस्त को ट्रायल रन होने के बाद नियमित रूप से संचालन शुरू भी कर दिया जाएगा। उदयपुर से Vande Bharat Express Train को संचालन होने से पर्यटन को भी बढ़ावा मिलेगा। यह मैं आपको बता दूं दोस्तों कि राजस्थान में पहले से ही दो Vande Bharat Express ट्रेनें चल रही हैं। पहली अजमेर से दिल्ली कैंट और दूसरी जोधपुर से साबरमती के बीच चलाई जाती है। इस तीसरी Vande Bharat Express Train से राज्य में टूरिज्म को बढ़ावा मिलने की उम्मीद की जा रही है।
आइए दोस्तों, अब बात करते हैं हाल ही के दिनों में चलने वाली one of the most awaited Vande Bharat express train के बारे में, जो कि पटना से हावड़ा के बीच चलने वाली है। पटना से हावड़ा के बीच प्रस्तावित semi high speed train Vande Bharat express train का दूसरा ट्रायल रन शनिवार को किया गया। दूसरा ट्रायल रन भी सफल रहा। दूसरे ट्रायल रन के दौरान Vande Bharat express train Patna city Mokama Lakhisarai होते हुए जसीडीह जंक्शन पहुंची। अपने निर्धारित समय से सात मिनट की देरी से पहुंची। इस ट्रेन का जसीडीह जंक्शन पर पहुंचने का समय दस बजकर अट्ठावन मिनट का था, लेकिन यह ट्रेन सात मिनट की देरी से ग्यारह बजकर पाँच मिनट पर पहुंची। दो मिनट के स्टॉपेज के बाद सुबह ग्यारह बजकर सात मिनट पर इस ट्रेन को आगे के लिए रवाना कर दिया गया। Vande Bharat Express train की दूसरी ट्रायल रन को लेकर जसीडीह जंक्शन के प्लेटफॉर्म नंबर एक पर यात्रियों और रेल अधिकारियों कर्मियों की भीड़ जुटी थी। ट्रेन स्टेशन पर प्रवेश करते हुए रेल यात्री अधिकारी व रेल कर्मियों ने मोबाइल कैमरे से खूब तस्वीरें उतारी। सेल्फी लेने के लिए लोग परेशान नजर आए। Patna Howrah Vande Bharat express train सुबह आठ बजे पटना जंक्शन से रवाना हुई। पटना सिटी, मोकामा, लखीसराय, जसीडीह, आसनसोल में दो मिनट का ठहराव कर दोपहर ढाई बजे यह ट्रेन हावड़ा पहुंची। हावड़ा से दोपहर तीन बजकर पचपन मिनट पर Vande Bharat Express train को रवाना किया गया। Vande Bharat Express train के लोको पायलट लाल बाबू सिंह ने बताया कि 130 किलोमीटर की स्पीड इस ट्रेन के लिए निर्धारित की गई है। काउशन पॉइंट व घुमावदार रेलवे ट्रैक होने के कारण गति सीमा पर कंट्रोल कर यह ट्रेन चलाई जा रही है। दोस्तों, आपको बता दें कि पटना जंक्शन से हावड़ा के बीच इस ट्रेन का पहला ट्रायल रन भी सफल रहा था। ट्रायल के दौरान ट्रेन के इंजन में पूर्व रेलवे के कई टेक्नीशियन भी मौजूद थे। रेलवे सूत्रों के अनुसार ट्रेन ने पटना, मोकामा, लखीसराय, क्यूल, जसीडीह होते हुए हावड़ा तक का सफर तय किया। ट्रायल रन पूरा होने के बाद फाइनल शेड्यूल, किराया व समय सारणी भी जारी कर दी जाएगी। दोस्तों, पटना से हावड़ा के बीच इस ट्रेन का चेयर कार का किराया चौदह सौ साठ रुपये के आसपास व एग्जीक्यूटिव क्लास का किराया छब्बीस सौ पचास रुपये होने की संभावनाएं जताई जा रही हैं। एक दो दिन में इसे भी जारी कर दिया जाएगा। दोस्तों, इस ट्रेन की शुरुआत कब से होगी इससे लेकर रेलवे की तरफ से कोई बयान जारी नहीं किया गया है, लेकिन मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार 23 अगस्त इसे शुरू होने की डेट मानी जा रही है। यह ट्रेन पटना से जसीडीह, आसनसोल होते हुए हावड़ा के बीच चलेगी। आठ कोच वाली इस ट्रेन में 530 यात्री की बैठने की क्षमता है। दोस्तों, मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो पटना रांची Vande Bharat Express train की तुलना में Patna Howrah Vande Bharat express train तेज गति से चलेगी। पटना से हावड़ा तक 130 किलोमीटर प्रति घंटे की मैक्सिमम स्पीड से यह ट्रेन चल सकती है। जहां काउशन पॉइंट होगा वहां गति धीमी रहेगी, वहां इसकी एवरेज स्पीड 80 किलोमीटर प्रति घंटे की रहेगी। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और Vande Bharat Express train और इंडियन रेलवे से जुड़ी हर अपडेट को पाने के लिए इस चैनल को SUBSCRIBE करें।